दुर्ग शहर के वाडों में पेजल समस्या को लेकर आ रही परिशानियों को लेकर एक तरफ भाजपा दुर्ग निगम को घेरने अपनी रंड नीती बना रही है तो वहीं इस मामले में शहर विधायक ने भाजपा के पास कोई मुद्दा नहीं होने की बात कही है दुर्ग शहर में इन दिनों कई वाडों में लगातार पानी की किलते होती देखी जा रही है इसके चलते दुर्ग के वाड चार गया नगर के रहवासियों ने पानी की समस्या को लेकर अपनी आवाज उठाई जहां 10 से 12 हजार की आबादी वाले शेतर में बीते 15 दिनों से ल रोप लगाते हुए भाजपा के पूर्व सभापती दिनेश देवांगन ने शहर विधायक और महापार को घेरा जिस पर अपना पलटवार करते हुए शहर विधायक अरुन्मूरा ने भाजपा परतन जो कसते हुए कहा कि भाजपा के पास कोई मुद्दा नहीं है वो सिर् को बचाने के लिए वो कोई तरह तरह के हदकंडे अपनाती रहती है मैं आपको बताना चाहूंगा कि शहर का चौमुकी विकास हो रहा है और सबसे पहली प्रात्मिक्ता में हमारी पेजल है हमने सबसे पहले पानी की समस्या को दूर करने का प्रयास किया और आपने देखा ह होगा कि लगभग लगभग सभी वाडों में यह समस्या दूर हो गई है कुछ वाडों में निश्यत रूप से समस्या आ रही है उसके निराकरन के लिए भी हमने एक करोड़ साथ लाख रुपय की रासी जो पंप की आउशकता है पहले चार पंप के माध्यम से पानी की सप् हमने इसके पंप को खरीदने के लिए कहा है और यह बहुत जल्दी पंप आ जाएंगे और जैसी यह पंप आएंगे शुनात नदी में लगेंगे तो निस्यत रूप से पानी की समस्या दूर होगी जब तक हमने इस पश्ट रूप से कमिश्टर से कहा कह दिया है कि जहां ज हमने भी ऐसी सिकायत नहीं आनी चाहिए कि पानी नहीं मिल रहा है मुझ तक भी सिकायत आती है लेकिन हम उसके निराकरन करने में कोई कमी नहीं करने हमने महापारची से भी कह दिया है और आयुक्त महदे से भी कहा है कि वे फूरी मॉनेटरिंग करें और चाक चौबन द्व द्रूब का विकास हो रहा है दो में चो सब्कें दि lag देरिए दूरूब तक कि आते हैं एक एक बिकारी होते हैं क्या पीने के पानी को नोने जरूर मुद्दां मैं भी इस बात मैसस करता हूं कि कहीं कहीं पीने की समझ्स्या है लेकिन हम उसके बार जल्दी इसको निजाद पा लेंगे और हम हर घर में पानी पहुंचाएंगे दुर्भाग की जनक है जयानागर में लगतार पानी की संकट है इसलिए दो सालों से हम बहुत संघर्ज कर रहे हैं वगेरा से यहां पानी टेंगी पहुंसता है पानी और अगर लाइन की बात करें तो देड़ सो किलिमेटर का भूई लाइन बिचा हुआ है और अंतिम छड़ तक पानी पहुंसते पहुंसते पानी का धार बहुत पतला हो जाती है 15-17 दिन ऐसा हो गया कि कई घरों के नलों में पानी नहीं आ रहे हैं बूंद भर पानी नहीं आ रहे हैं कुछ घरों में पानी ची नहीं आ रहे हैं लगतार परिशान हैं लोग पानी के लिए दर उदर बात ये है कि गयानगर से 50 मिटर दूरी पर अमरित मिशन उजना के तहर लगवाग 10 लाक लिटर से उच्छे शमता वली पानी टंकी बनी हुए और इस पानी टंकी की छमता इतना है कि यह 2-3 वाड को आराम से पानी दे सकते हैं और अभी उसमें आधी टंकी पानी भरने के बा अंदोलन होने के बाद मानी जिलादीस महोद हैं विधायक महोद हैं महापोर महोद हैं और निगम के सारे उच्छे अधिकारी आये लगतार एक महां तक वाज कि और अंत में यह पाए कि बगेर टंकी बहुत दूर होता है और उसको यहां से पानी सप्लाई नहीं हो सकते इस उसके दबाओं में पूरे अधिकारी कर्मचारियों को दबाओ पुरो वापस बुलाया गया है उसका नतीजा यह हो कि लोग बुन-बुन पानी के लिए तरस रहें कॉंग्रेस के राज में विधाय करून बुराजी महापोर कॉंग्रेस के हैं इन लोग किस प्रकार से प्रायनगर की जनता और यह पूरी शहर की समस्य है इस मुद्दो के लेकर अब सब ने मन बना लिया है चोबिस तारिक को हम सब हला बूल करेंगी ग्रैनेसीन न्यूस के लिए दुर्ग से नसीम फारू की रिपोर्ट